हेलो दोस्तों आप सभी को जय मस्य की स्वागत किया जाता एक और नए वीडियो में इपीसियो पाच्छ दैके सोला वचन में लिखा हुआ है और अवसर को वह मुल समझो कि की दिन बुरे हैं परमेसर का वचन कहता है जो आपको अवसर मिला है परमेसर ने हमें और आपको दिया है समसर का पुरा पुरा प्योग करो क्योंकि आज के समय में सैतान अपना तीर मस्यों के उपर चला रहा है और चला चला कर उसको नर्क मिले जाना चाहता है देखिए आप हर संडे चर्च जाओ रोज बाइबल पर रोज प्रहतना करो सैतान को कोई फर्क पढ़ने वाला नहीं है सैतान को फर्क तब पढ़ता है जब आप परमेसर की आग्याओ को मानना शुरू कर देते हो परमेसर के वचन पर चलना शुरू कर देते हो सैतान को तब फर्क पड़ता है तब वह यह सोचने लगता है कि अब तो यह मसीह अपना मन फिरा लेगा और सुरू का जीवन प्राप्त कर लेगा मेरे भाईयों और बेनों मेरा मकसद है आप सभी लोगों को पाप से बचाना क्योंकि परमेसर पवित्र है और जहाँ परमेसर रहता है वहाँ जगा पवित्र है और वहाँ सिर्फ पवित्र लोग ही जा पाएंगे मेरे प्रियों क्योंकि आज मसीही को सिर्फ अच्छा ही अच्छा सुनने की आदत पड़ गई है किसी को खरी सिच्छा पसंद ही नहीं है बस चंगाई चंगाई और मेरा घर बन जाए बस चंगाई मिल जाए बस यही हो रहा है आज यूटूब पर अंत के बारे में बहुत कम बताया जा रहा है अगर आपके जीवन में पाप हैं तो आईए और परमियसर के सामने घुटेने टेकिए और परमियसर से बोल दीजिए कि मुझसे हो गई गलती मगर परमियसर अपको माप कर देगा कि पाप छमा करने का दिकार सिर्फ ये शुमसी को दिया गया है अभी आपके पास पूरा समय है आउसर को बहुमूल समझो आशू बहार लो पश्चाताब कर लो और लोटाओ ये शुके पास परमियसर अपको माप कर देगा मेरे पिरियों मगर हमें पाप नहीं करना है कि आंद का दिन चल रहा है नीती वचन पांचे देके नवचन में लिखा हुआ है चुकि परा पाइस तरी को क्यों चातिस लगाए अपर चित का मतलाब है जिसकी जानकारी ना हो अजनभी क्योंकि मनुष के मार्ग यहवा की द्रिष्टी से छिपे नहीं है और वह उसके सम मार्गों पर ध्यान करता है ऐसा कोई मनुष से हैं ही नहीं जो परमियोसर से छिपकर पाप कर कि परमियोसर की आखे हार एक स्थान पर लगी रहती हैं दुष्ट अपने ही अधर्म के काम मों में फशेगा और अपने ही पाप के बंधन में फशा हुआ रहेगा और सिच्छा प्राप्त किये बिना ही मर जाएगा और अपनी मुर्कता के कारण इधर उधर भटकता रहेग कि अपने लिए खोर्द नर्क का दर्वाजा खोला है आज मनुष्य अपनी इसांति के लिए पाईशो के लिए मनुष्य अपनी अत्मा को नाश कर देता है कि अपने जीवित। हुदा के न्याए को लनकारा है जो पर पवित्रता के कारण महापततकी है। जीवान और मरल की बातें आके सम्मुक हरक की है। फैसला भी आपका है चुन भी आपका है चुनो जिसको चुनना चाहते हो जीवानीयमिरत्यूअ कि पर पर पहली बारा हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जूरू के लेना